आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आंचल। तो आइए देखते हैं bollywood जगत की कुछ खास खबरें। दो हफ्तों में ही बूढ़ी हुई शाह रुख खान की जवान, जाने 21 दिनों में कैसा रहा बिजनेस। 21 दिन रिलीज के साथ जवान ने बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार शुरुआत की। फिल्म में टिकट खिड़की पर खाता ही 75 करोड़ के साथ खोला। वर्ल्ड वाइड तो जवान ने ओपनिंग डे पर ही 100 करोड़ से ज्यादा कमा लिया। हालांकि अब फिल्म की हालत बिगड़ती जा रही है। महज दो हफ्तों में ही शाह रुख खान की जवान बूढ़ी हो चली है। शाह रुख खान की जवान ने बॉक्स ऑफिस पर रिलीज के बाद से ही कई रिकॉर्ड तोड़े हैं। फिल्म ने अब तक शानदार कलेक्शन भी किया है। हालांकि अब जवान का बिजनेस लगातार लुढ़कता चल रहा है। इस उतार चढ़ाव भरे सफर में सात फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अब दो हफ्तों का सफर पूरा कर लिया है। आइए जानते हैं कि इस 21 दिनों में जवान का बिजनेस कैसा रहा है और अब कहां पहुंचे हैं जवान की सुपर फास्ट स्पीड। 7 सितंबर को रिलीज हुई जवान ने धमाकेदार शुरुआत की है। फिल्म ने पहले दिन ही देश भर में 75 करोड़ कमा ली है। वर्ल्ड वाइड तो जवान ने 100 करोड़ क्लब में एंट्री कर ली थी। इसके बाद ही पहले वीकेंड में जवान का कलेक्शन दो सौ छियासी दशमलव सोलह करोड़ रुपए पहुंच गया है। इसके साथ ही फिल्म रिलीज के महज 4 दिनों में 300 करोड़ के नजदीक पहुंच गई है। आइए बढ़ते हैं अब अगली खबर की ओर। भाग कोई और गया, प्रभास स्टार सालार के साथ क्लैश पर ये क्या बोल गए विवेक अग्निहोत्री। निर्देशक विवेक अग्निहोत्री अपनी upcoming film the vaccine war को लेकर लाइमलाइट में है। कुछ ही दिनों में फिल्म बड़े पर्दे पर रिलीज होने वाली है। इस बीच विवेक अग्निहोत्री ने प्रभास स्टार सालार को लेकर एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि सालार के साथ क्लैश होने की वजह से उन्हें ट्रोल किया गया। दिग्गज निर्देशक विवेक अग्निहोत्री द कश्मीर फाइल के बाद द वैक्सीन वॉर को लेकर काफी चर्चा में है। फिल्म 28 सितंबर को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। एक लेटेस्ट इंटरव्यू में विवेक अग्निहोत्री ने खुलासा किया है कि उन्हें सालार की वजह से ही बहुत आलो-, आलोचना झेलनी पड़ी। जाने दरअसल हुआ यूं कि विवेक अग्निहोत्री के फिल्म द वैक्सीन वॉर का पहले प्रभास स्टार सालार के साथ बॉक्स ऑफिस पर क्लैश होने वाला था। दोनों ही फिल्में 28 सितंबर को रिलीज होनी थी। ऐसे में प्रभास के फैंस विवेक से काफी नाराज थे और उन्हें ट्रोल कर रहे थे। अब विवेक का इस पर गुस्सा फूटा है। सालार की रिलीज डेट हो गई है पोस्टपोन। प्रशांत नील द्वारा निर्देशित फिल्म सालार पहले 28 सितंबर 2023 को रिलीज होनी थी। फिल्म की एडवांस बुकिंग भी शुरू हो गई थी, लेकिन फिर रिलीज डेट आगे बढ़ा दी गई है। अब खबर है कि मूवी क्रिसमस के मौके पर रिलीज होने वाली है। सालार का क्लैश शाह रुख खान की फिल्म डंकी से होगा। यह इस साल का सबसे बड़ा क्लैश होगा। आइए बढ़ते हैं अब अगली खबर की ओर।
महेश भट्ट ने बताया आशा की पहली किरण, महिलाओं के सम्मान पर कही ये बात। प्रियंका चोपड़ा और कंगना रनौत तो अब फिल्म निर्देशक महेश भट्ट ने महिला आरक्षण विधेयक पर अपनी बात रखी है। उन्होंने इस बिल का स्वागत किया है। उन्होंने कहा है कि जो देश अपनी महिलाओं का सम्मान नहीं कर सकता उसे सभ्य समाज के रूप में मान्यता नहीं दी जा सकती। आगे बोले कि महिला आरक्षण विधेयक लेकर बेहद खुश है और इसे आशा की पहली किरण बताई जा रही है। नई संसद में सबसे पहला बिल पारित होने वाला महिला आरक्षण विधेयक है। इस समय चर्चा का विषय बना हुआ है। पहले अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा, कंगना रनौत, भूमि पेडनेकर, तमन्ना भाटिया और कीर्ति कुल्हाड़ी ने विधेयक के लिए अपना समर्थन व्यक्त किया है। वहीं फिल्म निर्देशक महेश भट्ट ने कहा है कि जो देश अपनी महिलाओं का सम्मान नहीं कर सकता उसे सभ्य समाज में रूप में मान्यता नहीं दी जा सकती। देश की नई संसद में पारित होने वाला पहला बिल महिला आरक्षण विधेयक था, जो इस समय पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। आम लोगों से लेकर राजनेता, अभिनेता और अन्य मनोरंजन जगत की हस्तियां भी इसका समर्थन कर रही है। पहले प्रियंका चोपड़ा और कंगना रनौत, तो अब फिल्म निर्देशक महेश भट्ट ने महिला आरक्षण विधेयक पर अपनी बात रखी है। उन्होंने इस बिल का स्वागत किया है। उन्होंने कहा है कि जो देश अपनी महिलाओं का सम्मान नहीं कर सकता उसे सभ्य समाज के रूप में मान्यता नहीं दी जा सकती। आगे बोले कि महिला आरक्षण विधेयक लेकर बेहद खुश है और इसे आशा की पहली किरण बताई जा रही है। महेश भट्ट ने कहा कि ये तो पहली किरण, अभी आगे देखना भी सूरज कितना चमकता है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS NEWS नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.